Hello everyone, welcome back to Ninjaprep. This is Kapil Goyal. इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं classical electrodynamics की। इसके पहले classical electrodynamics का लेक्चर एक हम कर चुके हैं, जिसके अंदर हमने ये बात की थी कि कूलम्ब फोर्स को हम वेक्टर के फॉर्म में किस तरह से डिफाइन करेंगे, इसी तरह से इलेक्ट्रिक फील्ड को हम किस तरह से डिफाइन करेंगे। इस लेक्चर को आगे हम कंटिन्यू करें उसके पहले आप लोगों के लिए एक स्पेशल अनाउंसमेंट है। हालांकि कल मैं, कल भी मैंने आप लोगों को ये बता दिया था कि msc physics के लिए, एमएससी चाहे वो प्री में है, कई जगह वो प्री में है और कई जगह वो फाइनल में है, तो एमएससी प्री या फाइनल के लिए Classical mechanics का मैं बैच स्टार्ट कर रहा हूँ 10 दिसंबर से। ऑनलाइन बैच होगा, तो जिन भी लोगों को इंटरेस्ट है Classical mechanics के अंदर या जिन लोगों को अच्छे से Classical mechanics पढ़ना है तो वो लोग ये बैच ज्वाइन कर सकते हैं, या जो अपने फ्रेंड्स हैं आप उनको भी कम्युनिकेट कर सकते हैं। अगर आप लोगों को नहीं करना है तो 10 तारीख से ये बैच जो है स्टार्ट होंगे। आप लोगों को फर्दर डिटेल्स चाहिए, फर्दर जानकारी चाहिए कि क्या कोर्स करिकुलम होगा, कैसे कवरेज, सो कोर्स कवरेज होगा, तो उसके लिए आप जो नीचे स्क्रीन पर नंबर आपको शो हो रहे हैं या आपको स्क्रीन पर ऊपर भी नंबर शो हो रहे हैं, तो इन पर आप व्हाट्सअप कर कर पूछ सकते हैं। इसके अलावा आपको कोई क्वेरी है, आप बात करना चाहते हैं तो शाम 6 से 7 के बीच में आप बात कर सकते हैं और अपनी जो भी क्वेरी है उसको, उसके लिए आप कंफर्मेशन ले सकते हैं। तो लेक्चर को कंटिन्यू करें उसके पहले अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को शेयर कर दीजिए, और कम से कम सब्सक्राइब या शेयर ना हो तो कम से कम लाइक कर दीजिए, ताकि जिन लोगों तक ये वीडियो पहुंचना चाहिए, क्योंकि ये सर्च में आ जाएगा अगर आप लाइक करेंगे तो जिन लोगों तक ये वीडियो पहुंचना चाहिए वहां पर ये पहुंच जाएगा। चलिए साहब स्टार्ट करते हैं Classical electrodynamics lecture 2। तो इसके पहले जैसा कि मैंने आपको बताया, हम बात कर चुके थे कूलम्ब फोर्स की और इलेक्ट्रिक फील्ड की। आज के लेक्चर में मैं एक दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराने वाला हूं आपको, और थोड़ा बहुत मैं आपको ब्रीफ आइडिया दूंगा किसका, गाउस लॉ का, कि गाउस लॉ क्या होता है, कब ये एप्लीकेबल होता है, कब ये एप्लीकेबल नहीं होता। ठीक है, तो सबसे पहले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। तो क्वेश्चन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, एग्जाम्स में आया क्वेश्चन है, तो उसको मैं ले रहा हूँ। क्वेश्चन क्या है, find out, find out the value of, value of electric field, find out the value of electric field for the configuration, for the configuration shown in figure, for the configuration shown in figure. ठीक है, एक क्वेश्चन मैं कर दूंगा, एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क के लिए दूंगा। आपको जब भी वो कर लें या कमेंट आप देख रहे हो इस वीडियो को तो कमेंट करके आपको बताना है कि आप वो कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। कॉन्फ़िगरेशन क्या दिया हुआ है, कॉन्फ़िगरेशन ये है, दो चार्जेस हैं, ये भी प्लस क्यू है और ये भी प्लस क्यू है, इन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है वो डी है, इनकी जो बाइसेक्टर लाइन है, यहाँ पर कोई पॉइंट रखा है P, और यहाँ से और यहाँ तक के डिस्टेंस है Z। हमें इस P पॉइंट के ऊपर इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू बतानी है कि कितना इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा। ठीक है, हमें इस P पॉइंट के ऊपर इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू बतानी है कि कितना इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा। चलिए साहब, इसको अब हम करते हैं सॉल्व। देखो, एक चीज़ तो मैंने आपको ये बता दिया था कि किसी पॉइंट चार्ज की वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड है उसकी वैल्यू होती है K Q upon R square, जहाँ पर आर का मतलब क्या होता है, चार्ज से उस पॉइंट की डिस्टेंस जहाँ पर हम इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल रहे हैं। ठीक है, तो हमें इस P पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है, इस Q चार्ज की वजह से भी, इस Q चार्ज की वजह से भी। तो मैं एक बार इसका क्या ले लेता हूँ, मैं एक बार इसकी कॉपी कर लेता हूँ, ये मैं कॉपी कर लेता हूँ, और तो ये मैंने यहाँ पर ले लिया, यहाँ ले लेता हूँ। ठीक है, देखो भाई, अब सबसे पहले तो मैं डिस्टेंस, ये पूरी डिस्टेंस d है, तो ये डिस्टेंस कितनी होगी d बाई टू, और ये डिस्टेंस भी कितनी होगी d बाई टू। तो यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस मैं निकाल लूँ तो ये बन गया क्या, एक ट्रायंगल बन गया, राइट एंगल ट्रायंगल। तो ये बेस हो गया, ये परपेंडिकुलर हो गया, तो ये हो जाएगा हाइपोटेन्यूस, और ये वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी D square by four plus Z square. और इसी तरह से ये वाली जो वैल्यू है ये भी किसके बराबर हो जाएगी D square by four plus Z square. ठीक है, यहाँ तक ये दोनों चीज़ें क्लियर। नाउ अब हम क्या करें कि यहाँ से ये क्योंकि पॉजिटिव चार्ज है, तो पॉजिटिव चार्ज की वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो अवे फ्रॉम द चार्ज होगा, तो जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो उसी लाइन पर होगा जिस लाइन के अलोंग क्या निकाल रहे हैं इलेक्ट्रिक फील्ड। तो यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड निकालेंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन ऐसे आएगी, इसको मैं बोल देता हूँ एक बार के लिए ई वन। इसी तरह से इस चार्ज के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू निकालें तो इसकी वैल्यू आएगी इस तरह से ई टू। तो अगर मैं मैग्नीट्यूड निकालूँ ई वन और ई टू दोनों का ही, तो ई वन और ई टू दोनों का ही मैग्नीट्यूड कितना आएगा K Q upon R square. तो आर स्क्वायर की जगह ये डिस्टेंस हो गई ये वाली, तो ये वाली डिस्टेंस को हम क्या बोल रहे हैं, इसको बोल रहे हैं D square by four plus Z square. अब जो स्क्वायर होगा वो किससे कट जाएगा, रूट से कट जाएगा। समझ मेरे को इतना आ, मतलब मैं इतना एक्सपेक्ट करता हूँ कि ये रूट यहाँ से कैसे कट गया ये आप लोगों को पता लग गया होगा। भाई यहाँ पर रूट आएगा और पूरे का स्क्वायर होगा तो रूट और स्क्वायर एक दूसरे को काट देंगे। ठीक है, अब मान लो कि ये एंगल अगर थीटा है, क्योंकि ये क्या हो गया, कौन सा ट्रायंगल हो गया, ये समद्विबाहु हो गया, जिसमें दो साइड्स बराबर है, है ना, यानी कि आइसोसेलस। तो यहाँ से अगर मैं लाइन खींचूँ ऐसे इस तरह से, तो ये एंगल अगर थीटा है तो ये एंगल भी कितना होगा थीटा, और ये एंगल थीटा है तो ये एंगल भी कितना होगा थीटा। ठीक है, तो ये ट्राइंगल हो गए। अच्छा, अब हमें ये पता है कोई भी लाइन जब किसी कोई भी वेक्टर क्वांटिटी या कोई भी क्वांटिटी जब किसी के साथ एंगल बनाती है, अगर ये कोई वेक्टर क्वांटिटी है और ये इसके साथ एंगल बना रही है, वेक्टर की बजाय कोई भी क्वांटिटी होती एंगल बना रही है, तो जिसके साथ एंगल बनाएगी उसके साथ क्या आएगा कॉस थीटा, और उसके परपेंडिकुलर क्या जाएगा साइन थीटा। ठीक है, अब इसकी डायरेक्शन कैसे निकालेंगे, जैसे यहाँ ये एरो लगा हुआ है, ऐसे एरो बाहर की तरफ निकला हुआ है, तो एक बार तो इसको ऐसे घुमा दिया यूँ इस डायरेक्शन में, तो एरो इस पर इधर ही आ गया। फिर इसको ऐसे घुमा दिया, यहाँ से इसको एंटी क्लॉकवाइज घुमा दो, तो यहाँ पर ये ई साइन थीटा किधर की तरफ चला गया, ऊपर की तरफ। तो ये जो ई टू है, इस ई टू के दो कंपोनेंट हो जाएंगे, एक तो ये हो जाएगा, ये हो जाएगा कौन सा ई टू कॉस थीटा, और एक हो जाएगा कितना ये वाला, ये कितना हो जाएगा ई टू साइन थीटा। ठीक है, यहाँ पर कर दिया मैंने कंपोनेंट। इसी तरह से ये ई वन के जब आप कंपोनेंट करोगे तो एक तो इधर निकलेगा, ये ऐसे है, देखो ये ऐसे है ई वन, और ये यहाँ से एंगल बना रहा है थीटा, तो ये इधर घुमा दो एक बार पूरा, इस लाइन के ऊपर पटक दो, तो ये कितना हो जाएगा ई वन कॉस थीटा। फिर इसके एक बार उल्टा घुमा दो, उल्टा घुमा दो यानी कि एक क्लॉकवाइज, एक बार अगर ऐसे घुमाया है तो एक बार ऐसे घुमा दो, तो ये कितना हो जाएगा ई वन साइन थीटा। ठीक, तो यहाँ पर एक तो आ जाएगा ये, ये कितना आ गया ई वन कॉस थीटा, और ये चला जाएगा, ये कितना आ गया ई वन साइन थीटा। तो कुल मिला के मेरे पास जो कंडीशन है वो इस तरह से बन गई। मैं इसको वापस से बना दूँ, एक तो ये आ गया और एक ये आ गया। ये वाला जो फोर्स है ये कितना हो गया ई टू कॉस थीटा, और ये वाला जो फोर्स है ये कितना हो गया ई वन कॉस थीटा। इसी तरह से यहाँ पर ये आ गया ई टू साइन थीटा, इसी तरह से यहाँ पर ये कितना आ गया ई वन साइन थीटा। अब हमने ये पढ़ा है, अभी जस्ट पढ़ा है कि ई वन बराबर ई टू मैग्नीट्यूड में है, तो यहाँ से ये दोनों क्या है ई वन कॉस थीटा और ई टू कॉस थीटा दोनों क्या हो जाएंगे मैग्नीट्यूड में बराबर है पर डायरेक्शन में अपोजिट है, तो दोनों एक दूसरे को क्या कर देंगे कैंसिल कर देंगे। तो E one cos theta and E two cos theta will cancel out each other, will cancel out each other. और ये ऐसा क्यों करेंगे, क्योंकि दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है पर डायरेक्शन क्या है ऑपोजिट है। तो कुल मिलाकर मैं अगर ई एक्स निकालना चाह रहा हूँ तो ई एक्स की जो वैल्यू है वो किसके बराबर आ जाएगी E two cos theta, opposite direction में ये कितना हो जाएगा ई वन कॉस थीटा, और ये कितना हो जाएगा जीरो। अब अगर मैं निकालना चाहूँ ई वाई, तो ई वाई अगर मैं निकालना चाहूँ तो ई वाई दोनों यहाँ पर क्या है, एक तो ई वन साइन थीटा और ये ई टू साइन थीटा। तो E one sine theta plus E two sine theta है ना। ई वन और ई टू दोनों मैग्नीट्यूड में क्या है, सेम है, दोनों मैग्नीट्यूड में सेम है, तो क्या हो जाएगा टू ई साइन थीटा। तो ये किसकी वैल्यू हो गई, ई वाई की। अब हमने जो ट्राइंगल बनाए थे इनमें से एक ट्राइंगल निकाल लो, ये ट्राइंगल निकाल लेता हूँ मैं, ये वाला, तो कोई भी एक ट्राइंगल निकाल लो, ये ट्राइंगल निकाल लिया मैंने ऐसा। ये डिस्टेंस कितनी थी, डी बाई टू, ये था z और ये कितना था z square plus D square by four, और ये कितना था थीटा। तो यहाँ से साइन थीटा की जो वैल्यू है वो कितनी हो जाएगी, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूस, यानी कि z अपॉन ये कितना हो गया, z square plus D square by four. Similarly अगर मैं कॉस थीटा की वैल्यू निकालना चाहूँ तो कॉस थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूस, यानी कि डी बाई टू और ये कितना z square plus D square by four. हमें क्या निकालना है, ई वाई, और ई वाई किसके बराबर है, टू ई साइन थीटा। तो ई वाई जो है टू ई, ई की जो वैल्यू है वो कौन सी वैल्यू है, ये वाली, तो ये वैल्यू यहाँ पर रखो तो कितना हो जाएगा, K Q upon Z square plus D square by four. साथ में क्या है, साइन थीटा, साइन थीटा की वैल्यू ये है, तो साइन थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, साइन थीटा की वैल्यू जेड अपॉन क्या है, Z square root Z square plus D square by four. तो ये Z square plus D square by four, तो ये एक और ये आधा कितना हो गया, तीन बटा दो, और तो ये कितना बन जाएगा, E Y equals to two K Q Z upon Z square plus D square by four, और ये पावर कितनी हो गई, थ्री बाई टू। तो यहाँ से इस कॉन्फ़िगरेशन के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड की हमारे पास दो वैल्यू आ गई, एक वैल्यू आ गई जिसमें ई एक्स जो है एक्स डायरेक्शन में नेट इलेक्ट्रिक फील्ड हो गया जीरो, और यहाँ पर net direction, net electric field Y direction में कितना हो गया, E Y equals to two K Q Z upon under root Z square plus D square by four power under root नहीं पावर थ्री बाई टू। ठीक, तो ये तो हो गया एक क्वेश्चन। इसी के जैसा एक और क्वेश्चन पूछा गया है, वो मैं आपको होमवर्क के लिए देता हूँ, आप मेरे को बताना कि वो आपसे हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन है find out, find out the electric field, electric field, find out the electric field for, for the following configuration, following configuration.
following configuration. देखो साहब, अब कहानी ये है कि ये चार्ज हो गया प्लस क्यू और ये चार्ज हो गया माइनस क्यू, दोनों के बीच की डिस्टेंस स्टिल डी है और यहाँ कोई पॉइंट है पी और ये जो डिस्टेंस है ये जेड है, ठीक है। अब डिफरेंस क्या है दोनों क्वेश्चन में, उस केस में दोनों प्लस थे, अब क्या है एक प्लस है और एक माइनस है। तो अब आपको इसको कैसे सॉल्व करोगे वो आपको देखना है। यहाँ पर मैं आपको ये हिंट दे देता हूँ कि ई वाई की वैल्यू क्या आएगी, जीरो, और ई एक्स आपको फाइंड आउट करना होगा, ठीक है। आपसे हो पाएगा नहीं हो पाएगा ये मेरे को आपको बताना है, कमेंट करके बताना है जो भी आपका आंसर हो। नहीं होगा तो मैं आपको जो नेक्स्ट वीडियो होगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं गाउस लॉ नहीं करा रहा हूँ, कुछ काम है मुझे जाना है, तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको वो गाउस लॉ जब कराऊंगा तो उसके साथ मैं करा दूंगा। तो आपको मैंने बता दिया है कि जो बैचेज़ हैं वो स्टार्ट हो रहे हैं दस तारीख से, जिसमें पहले मैं स्टार्ट कर रहा हूँ Classical mechanics, हालांकि मैं बाकी सब्जेक्ट्स भी स्टार्ट करूँगा। तो जो भी क्वेरीज़ है आपकी या जो भी क्वेश्चंस हैं वो आप कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं। इसके अलावा जो व्हाट्सएप नंबर शो हो रहे हैं मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे दिए हैं, वहाँ पर भी आप <clears throat> मैसेज छोड़ सकते हैं या कॉल करके पूछ सकते हैं। कॉल करने का टाइम मैंने आपको बता दिया शाम छः से सात। अगर आपको ये कंटेंट पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर दीजिए, लाइक तो करना ही करना है अगर आप देख रहे हैं तो, और अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दिए चैनल को छोड़ने के पहले। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, till then thank you, bye bye.